Chapter-6, आकर्षण का नियम ब्रह्मांड का सबसे प्रभावशाली नियम है। प्रत्येक विचार कंपित होता है, प्रत्येक विचार संकेत प्रसारित करता है और प्रत्येक विचार अनुकूल संकेतों को पुनः आकर्षित करता है। हम इस प्रक्रिया को आकर्षण का नियम, Law of Attraction कहते हैं। आकर्षण के नियम के अनुसार जो एक जैसे होंगे उनमें आकर्षण होगा और इसीलिए आप आकर्षण के शक्तिशाली नियम को सार्वभौमिक नियंत्रक के रूप में देख सकते हैं, जो इस बात का ध्यान रखता है कि सभी एक जैसे विचार एक दूसरे से जुड़े रहें। आप इस सिद्धांत को तब समझते हैं जब आप अपना रेडियो चलाने पर उसके रिसीवर को सौउद्देश्यपूर्वक प्रसारण टावर के सिग्नल से ट्यून करते हैं। आप यह उम्मीद नहीं करते कि 101 एफएम की रेडियो फ्रीक्वेंसी पर प्रसारित संगीत आप तब सुन सकें जब आपका ट्यूनर 98.6 एफएम पर सेट हो। आप जानते हैं रेडियो की काल्पनिक आवृत्तियों का अनुकूलन होना आवश्यक है और आकर्षण का नियम आपसे सहमत है। अतः जब आपके अनुभव आपकी इच्छाओं के काल्पनिक रॉकेट का प्रक्षेपण करने वाले हों, तब आपको ऐसे तरीके खोजने चाहिए जिससे आपका काल्पनिक सामंजस्य निरंतर उन इच्छाओं के साथ बना रहे जिन्हें आप प्रत्यक्ष पाना चाहते हैं। आपका ध्यान किस पर केंद्रित है? आप जिस भी चीज़ पर ध्यान देंगे, आप में से वैसे ही कंपन उत्पन्न होंगे। अगर आप जैसे कंपन प्रस्तावित करेंगे, वैसी ही मांग करेंगे जो आपका आकर्षण बिंदु बनेगी। यदि आप किसी ऐसी वस्तु की इच्छा रखते हैं जो फ़िलहाल आपके पास नहीं है, तो आपको सिर्फ उस पर अपना ध्यान बनाए रखना होगा और आकर्षण के नियम द्वारा वह आप तक पहुँच जाएंगी, क्योंकि आपकी इस इच्छित वस्तु या अनुभव के बारे में सोचने पर आप एक कंपन प्रस्तावित करते हैं और तब नियम उस वस्तु या अनुभव को आप तक लाता है। हालांकि जब आप किसी ऐसी चीज़ की इच्छा करते हैं जो आपके पास नहीं है और फिर अपना ध्यान अपनी वर्तमान स्थिति उसके न होने पर केंद्रित करते हैं, तो आकर्षण का नियम इस न होने के कंपनों को अनुकूलित करने लगता है। अतः आप अपनी इच्छित वस्तु को प्राप्त नहीं कर पाते। यही नियम है। मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं किसे आकर्षित कर रहा हूँ? किसी भी वस्तु को अपने अनुभव में लाने की कुंजी इसमें है कि आपकी इच्छा को आपकी इच्छा के साथ काल्पनिक सामंजस्य बनाना होगा और काल्पनिक सामंजस्य बनाने का सबसे आसान तरीका है आप अपने विचारों को इस अनुभव से प्राप्त आनंद की तरफ प्रवाहित करें और जब आप इस विचार का अभ्यास करेंगे, निरंतर यही कंपन प्रस्तावित करते रहेंगे, तब ऐसी स्थिति में आ जाएंगे जहां आप उसे अनुभव में स्वीकार कर सकें। अब अपनी अनुभूतियों पर ध्यान देने पर आप आसानी से जान जाएंगे कि आप अपनी इच्छित वस्तु पर केंद्रित हैं या अपनी इच्छित वस्तु की अनुपस्थिति पर केंद्रित हैं।
जब आपके विचारों का आपकी इच्छा के साथ काल्पनिक तालमेल बन जाएगा, आपको अच्छा महसूस होने लगेगा। आपकी भावात्मक श्रेणी संतोष से, उम्मीद से, आतुरता से आनंद तक पहुंच जाएगी। लेकिन यदि आप अपनी इच्छा की कमी या अनुपस्थिति पर केंद्रित हैं तो आपकी भावात्मक श्रेणी निराशावाद से, चिंता से, उत्साह भंग से, क्रोध से, असुरक्षा से अवसाद तक महसूस हो सकती है। और चूंकि आप अपनी भावनाओं को लेकर बोधपूर्वक जागरूक होंगे, आप हमेशा जानते होंगे कि अपनी सृजनात्मक प्रक्रिया के स्वीकार्यता वाले हिस्से में क्या कर रहे हैं, और तब आप फिर कभी इसे समझने में गलती नहीं करेंगे कि चीज़ें वैसी क्यों नहीं हो रही जैसा उन्हें होना चाहिए। आपकी भावनाएं आपको एक शानदार मार्गदर्शन प्रणाली प्रदान करती हैं और यदि आप इस पर ध्यान देते हैं तो आप अपने को किसी भी इच्छित दिशा में निर्देशित कर सकेंगे। आप जिस पर विचार करेंगे आपको मिल जाएगा, फिर आप उसे चाहते हों या नहीं। शक्तिशाली आकर्षण के सार्वभौम नियम के अनुसार आप प्रमुख रूप से जिस पर भी विचार करेंगे उसी तत्व को अपनी ओर आकर्षित कर लेंगे। इसीलिए यदि आप अपनी इच्छित वस्तुओं पर विचार करेंगे तो वही वस्तुएं आपके जीवन अनुभवों में प्रतिबिंबित होने लगेंगी। इसी प्रकार यदि आप प्रमुख रूप से उन वस्तुओं पर विचार करेंगे जिन्हें आप नहीं चाहते हैं तो भी आपके जीवन अनुभवों में वही वस्तुएं प्रतिबिंबित होंगी। आप जो भी सोचते हैं वह आगामी घटनाओं की योजनाएं बनाने जैसा है। आपका प्रशंसा करना योजना बनाना है, आपका चिंता करना योजना बनाना है। चिंता करने का अर्थ अपनी कल्पना का ऐसी चीज़ के निर्माण में उपयोग करना है जिसे आप नहीं चाहते। प्रत्येक विचार, प्रत्येक अवधारणा, प्रत्येक अस्तित्व, बल्कि सभी कुछ काल्पनिक है। अतः आप जब किसी वस्तु पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं, भले ही थोड़े समय के लिए, तो आपके अस्तित्व का कंपन उन्हीं कंपनों को प्रतिबिंबित करने लगता है जिन पर आपका ध्यान केंद्रित है। आप इस बारे में जितना अधिक सोचते हैं उतना अधिक कंपन उत्पन्न करते हैं। आप ऐसे जितने अधिक कंपन उत्पन्न करते हैं उस जैसी उतनी ही अधिक चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। आकर्षण की यह प्रवृत्ति तब तक निरंतर बढ़ती रहती है जब तक आप कोई अलग तरह का कंपन प्रस्तावित नहीं कर देते, और जब यह अलग कंपन प्रस्तावित होता है तब आपके द्वारा उसी कंपन के जैसी वस्तुएं आकर्षित की जाने लगती हैं। आकर्षण के नियम को समझ लेने के बाद आप स्वयं की होने वाले अनुभवों को लेकर हैरान नहीं होते, क्योंकि आप जानते हैं इसमें प्रत्येक कण को आपने स्वयं अपने खुद के विचारों के माध्यम से आमंत्रित किया है। आपके जीवन अनुभवों में ऐसा कुछ नहीं घट सकता जिसे आपने अपने विचारों के माध्यम से आमंत्रित न किया हो। चूँकि शक्तिशाली आकर्षण के नियम का कोई अपवाद नहीं है, इसीलिए इसके बारे में सब कुछ जानना बहुत आसान है। और एक बार जब आप यह समझ जाते हैं तो आपको वही मिलता है जिसके बारे में आप सोचते हैं। और यह भी महत्वपूर्ण है कि जब आप यह समझ जाते हैं कि आप क्या सोच रहे हैं, तब आप अपने अनुभवों के संपूर्ण नियंत्रण के प्रयोग की स्थिति में होते हैं। आपका काल्पनिक अंतर कितना बड़ा है, यहाँ कुछ उदाहरण देते हैं। आपके अपने जीवन साथी के प्रति सराहना के विचारों और अपने जीवन साथी में क्या अलग देखना चाहते हैं संबंधी विचारों में काफ़ी बड़ा काल्पनिक अंतर होता है और निरपवाद रूप से अपने जीवन साथी के साथ आपके संबंधों में आपके ये प्रबल विचार प्रतिबिंबित होते हैं। भले ही आपने ऐसा जानबूझकर न किया हो, लेकिन आपने वस्तुतः अपने रिश्ते के साथ ऐसा होने का विचार किया है। वित्तीय स्थिति में सुधार की आपकी इच्छा तब तक पूरी नहीं हो सकती जब तक आप अपने पड़ोसियों के सौभाग्य से ईर्ष्या करना बंद नहीं कर देते, क्योंकि आपकी इच्छा और ईर्ष्यापूर्ण भावनाएं दोनों के कंपन भिन्न हैं। अपनी काल्पनिक प्रकृति को समझ लेने पर आपके लिए अपनी खुद की वास्तविकता का सोद्देश्य सृजन आसान हो जाता है। समय व अभ्यास के साथ ही आप जान जाते हैं कि आप अपनी इच्छाओं को आसानी से पूरा कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप बन, कर या पा नहीं सकते। आप ही काल्पनिक ऊर्जा को पुकारने वाले हैं। आप चेतना हैं, आप ऊर्जा हैं, आप कंपन हैं, आप विद्युत हैं, आप स्रोत ऊर्जा हैं, आप सृजनकर्ता हैं, आप विचारों में अग्रणी हैं। आप सबसे विशिष्ट, सबसे सक्रिय आह्वानकर्ता हैं। आप उस ऊर्जा के उपयोगकर्ता हैं जिससे संसार का सृजन होता है। आप इस सदा विकसित हो रहे शाश्वत जगत में हर जगह उपस्थित हैं। आप इस अग्रणी समय, स्थान, वास्तविकता में अभिव्यक्त रचनात्मक प्रतिभा हैं, जिसका उद्देश्य विचारों को उसके पार ले जाना है जहां वे पहले कभी गए हैं। भले ही पहले पहल आपको यह अजीब लगे, लेकिन इससे आपको स्वयं को काल्पनिक जीव के तौर पर स्वीकार करने में मदद मिलेगी। चूँकि यह एक काल्पनिक जगत है जहां आप रह रहे हैं, अतः इस ब्रह्मांड पर शासन करने वाला नियम कंपन आधारित है। एक बार जब आप बोधपूर्वक सार्वभौमिक नियमों के साथ एकाकार हो जाते हैं और ये समझने लगते हैं कि चीज़ें जिस तरह प्रतिक्रिया देती हैं उसका क्या कारण है, तो सभी रहस्य एवं भ्रम स्पष्टता और समझ में परिवर्तित हो जाते हैं। संदेह व भय की जगह ज्ञान और विश्वास ले लेते हैं। अनिश्चितता की जगह निश्चितता ले लेती है और आनंद आपके अनुभव की बुनियाद के तौर पर पुनः लौट आता है। जब आपकी इच्छाओं और विश्वासों में काल्पनिक तालमेल हो, एक जैसे एक दूसरे के प्रति आकर्षित होते हैं। अतः अपनी इच्छाओं को पूरी तरह हासिल करने के लिए आपके कंपनों का आपकी इच्छाओं के कंपनों के साथ तालमेल होना आवश्यक है। आप किसी चीज़ की इच्छा और उसे पाने की आशा तब तक नहीं रख सकते जब तक आप प्रमुख रूप से उसकी अनुपस्थिति पर केंद्रित रहते हैं, क्योंकि इस अनुपस्थिति की काल्पनिक आवृत्ति और इसकी उपस्थिति की काल्पनिक आवृत्ति में बहुत अंतर है। इसे आप उस तरह कह सकते हैं कि आप जिस वस्तु की इच्छा रखते हैं उसे पाने के लिए आपकी इच्छाओं और आपके विश्वास में काल्पनिक तालमेल होना चाहिए।
अब एक बड़ी तस्वीर का नज़ारा करते हैं। आप यहाँ उन अनुभवों को प्राप्त कर रहे हैं जिनसे आप जाने अनजाने व अपने दिव्य व विशिष्ट दृष्टिकोण को, अपनी व्यक्तिगत प्राथमिकता को पहचान सकें। अब जब ऐसा होता है तब स्रोत जो आपको सुनता है, आपसे प्रेम करता है, वह आपके काल्पनिक व विद्युतीय अनुरोधों का तुरंत उत्तर देता है, फिर चाहे आप उसे बोधपूर्ण मौखिक शब्दों में व्यक्त करें या नहीं। इसीलिए आपने चाहे कुछ भी मांगा हो, आपने इसे शब्दों द्वारा मांगा हो या अपनी इच्छाओं के सूक्ष्म विचारों द्वारा, हर बार आपका अनुरोध सुना जाएगा और इसका उत्तर भी मिलेगा। इसमें कोई अपवाद नहीं है। आप जब भी मांगेंगे यह हमेशा दिया जाएगा। आपका अस्तित्व सर्व कल्याण स्रोत के लिए लाभप्रद है। आपको होने वाले विशिष्ट अनुभव जिनसे आपके भीतर विशिष्ट इच्छाएं उत्पन्न होती हैं और चूंकि स्रोत आपके अनुरोधों को सुनता है, उत्तर देता है, इससे हम जिस ब्रह्मांड में रहते हैं उसका विस्तार करता है। कितनी शानदार बात है। आपकी तत्कालीन समय अंतराल वास्तविकता, आपकी तत्कालीन संस्कृति, आपका चीज़ों को देखने का तत्कालीन तरीका, ये सभी चीज़ें जिनसे आपके दृष्टिकोण का निर्माण हुआ है, असंख्य पीढ़ियों में विकसित हुआ है, बल्कि उन सभी इच्छाओं, निष्कर्षों और दृष्टिकोणों को पुनः खोजना संभव ही नहीं है जिसका परिणाम आपका यहाँ व अभी का विशिष्ट दृष्टिकोण है। लेकिन हम आपको यह बताना चाहते हैं कि आपका यह विशिष्ट दृष्टिकोण चाहे किसी भी कारण बना हो, इसे पूरा होना होगा। आप मौजूद हैं, आप सोच रहे हैं, आप अनुभव करते हैं, आप मांगते हैं और आपको उत्तर दिया जाता है। आपके अस्तित्व और दृष्टिकोण से सब लाभान्वित हो रहे हैं। अतः आपके महत्व पर कोई सवाल नहीं है, हमारे लिए तो कतई नहीं। हम आपकी अपरिमित महत्ता पूर्णतः समझते हैं। आपकी पात्रता पर कोई सवाल नहीं, हमारे लिए तो कतई नहीं। हमें मालूम है आप इस ऊर्जा के पात्र हैं जो आपकी प्रत्येक इच्छा पर प्रतिक्रिया देने वाले जगत का निर्माण करती है, और हमें यह भी मालूम है कि ऐसा होता है, लेकिन आप में से बहुत से लोग कई कारणों से अपने आप को उन चीज़ों को हासिल करने से दूर रखते हैं जिन्हें आप मांग रहे हैं। अपने स्वाभाविक कल्याण हेतु स्वीकृति की कला को पुनः पाएं। हम चाहते हैं आप अपनी उस प्राकृतिक क्षमता को फिर से प्राप्त करें जिससे आप इस ब्रह्मांड के कल्याण को अपने अनुभव की ओर स्थिर व अबाधित रूप से प्रवाहित होना स्वीकार कर सकें। और इस शास्त्र को हम स्वीकृति की कला कहते हैं। आप जहाँ पर हैं तथा जहाँ से आए हैं वहाँ के प्रत्येक कण को इसी कल्याण को स्वीकृति की कला ने बनाया है, जो जब तक आप ऐसा करते रहते हैं आपके माध्यम से निरंतर प्रवाहित होती रहती है। स्वीकृति की कला वह कला है जो उस कल्याण से प्रतिरोध को समाप्त करती है जिसके आप पात्र हैं। वह कल्याण जो स्वाभाविक है, वह कल्याण जो आपकी विरासत है, आपका स्रोत और आपका मूल अस्तित्व है। यहाँ जो कुछ भी प्रस्तुत किया जाने वाला है उसे समझने के लिए आपको कोई प्राथमिक कोर्स करने की आवश्यकता नहीं है। यह पुस्तक लिखी ही इसलिए गई है कि आपको वहीं से महत्व मिलने लगे जहां पर आप अभी हैं। आप इस जानकारी के लिए पूर्णतः तैयार हैं, बिल्कुल अभी, और यह जानकारी भी आपके लिए पूरी तरह से तैयार है।